अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हिंदी की ऑनलाइन क्लास में आप सभी बच्चों का वेलकम है। सभी बच्चे अपनी हिंदी की कॉपीज़ ओपन कर लीजिए। जैसे कि आप सभी बच्चे जानते हैं कि हिंदी के पार्ट चौदह को हमने पढ़ लिया, उसको समझ लिया कि उसमें क्या है। वर्ड मीनिंग मैंने आपको स्कूल में ही कराए थे, शब्दार्थ। आज क्वेश्चन आंसर करेंगे पार्ट चौदह के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक है, निबंध में लोकगीतों के किन पक्षों की चर्चा की गई है? बिंदुओं के रूप में उन्हें लिखो। अब ये जो पार्ट चौदह है आपकी बुक में, ये एक तरीके से लोकगीतों के ऊपर एक निबंध है। तो इसमें जिन जिन पक्षों की चर्चा की गई है उनको आपको बिंदुओं में लिखने हैं, यानी पॉइंट्स बनाकर लिखने हैं। तो उत्तर है इसका, इस निबंध में लोकगीतों के निम्नलिखित पक्षों के संदर्भ में चर्चा की गई है। पहला है लोकगीतों का महत्व। क्या बताया गया है पार्ट में? लोकगीतों के महत्व के बारे में बताया गया है कि इसका क्या महत्व है। उसके बाद ख है लोकगीतों में संगीत के विविध वाद्य यंत्र, जो जो भी जो भी इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए जाते हैं लोकगीतों में, लोकगीत गाने के लिए, तो उनके बारे में बताया गया है। और ग है लोकगीत में शास्त्रीय संगीत, सॉरी लोकगीत और शास्त्रीय संगीत, यानी ये बताया गया है कि पहले के टाइम पे शास्त्रीय संगीत को ज़्यादा महत्व दिया जाता था, लोकगीत को अच्छा नहीं समझा जाता था, लेकिन धीरे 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 लोगों ने लोकगीत के महत्व के बारे में जाना और उन्हें लोकगीत अच्छे लगने लगे, पसंद आने लगे। घ है लोकगीतों के प्रकार, कि लोकगीत कितने प्रकार के होते हैं, ये आपने इस पाठ में जाना है। ड़ है लोकगीतों में स्त्रियों की सहभागिता। ये जो लोकगीत है ये इसमें केवल पुरुष ही नहीं होते हैं, इसमें महिलाएं भी होती हैं, स्त्रियां भी होती हैं। च है लोकगीतों को गाने के अवसर। अब ये जो लोकगीत हैं इनको गाने के कुछ अवसर होते हैं, उनके बारे में जाना कि जैसे त्योहारों पर गाए जाते हैं या घर में कोई अच्छा काम होता है तो तब गाए जाते हैं, कोई कोई बच्चा पैदा हो तब गाए जाते हैं, या विवाह के अवसरों पर शादियों में गाए जाते हैं। नेक्स्ट है लोकगीतों की लोकप्रियता। और ज है लोकगीतों में नृत्य। और ये जो लोकगीत होते हैं इनमें नृत्य भी होता है, यानी कि नाचते भी हैं जो स्त्री और पुरुष हैं, तो इन लोकगीतों में नृत्य भी होता है, यानी नाचते भी हैं। अब है नेक्स्ट प्रश्न नंबर दो, हमारे यहाँ स्त्रियों के खास गीत कौन कौन से हैं? आपको बताना है कि स्त्रियों के खास गीतों के बारे में। तो इसका उत्तर ये है, भारतीय समाज में प्रत्येक शुभ व मांगलिक पर्वों पर तो स्त्रियों के खास गीत हैं हैं ही, इसके अलावा अन्य अवसरों पर भी स्त्रियों के अनेक गीत हैं। कुछ गीत तो उनके दिनचर्या में शामिल होते हैं। यानी जो स्त्रियां हैं वो शुभ और मांगलिक जो पर्व होते हैं उन पर भी गीत गाती हैं। उसके अलावा तो उसके अलावा रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है या जो उनका दिनचर्या है, उनमें भी गीत शामिल होते हैं उनके। तो चलिए देखते हैं इसके पॉइंट्स, इसके बिंदु। तो फर्स्ट है पवित्र नदियों सरोवरों में नहाने का गीत। यानी जब वो नदियों में और सरोवरों में नहाती थी तो उस टाइम पर भी जो स्त्रियाँ थीं वो क्या करती हैं, वो गीत गाती हैं। खा है नहाने के लिए जाते हुए रास्ते में गाए जाने वाले गीत। और जब वो नहाने जाती थी तो रास्ते में कई सारी महिलाएँ आपस में इकट्ठी होकर जाती थी, तो वो रास्ते में भी गीत गाती हुई जाती थी। नेक्स्ट है विवाह पर गाए जाने वाले विभिन्न गीत। विवाह के अवसर पर भी आ, कई तरीके के गीत गाए जाते थे। नेक्स्ट है विवाह में स्वागत गीत, यानी जब विवाह में जो मेहमान होते थे वो आते थे या फिर दूल्हा दुल्हन के स्वागत के वक्त जो गीत गाए जाते थे, यानी उन समय पर भी जो महिलाएँ थी वो गीत गाती थी। नेक्स्ट है विभिन्न त्योहारों पर गाए जाने वाले गीत, त्योहारों में गाए जाते थे गीत। और उसके बाद है नेक्स्ट बच्चे बच्ची के जन्म पर गाए जाने वाले गीत। और जब भी घर में कोई बच्चा पैदा होता था तो उस टाइम पर भी महिलाएँ क्या करती थी, गीत गाती थी। अब है नेक्स्ट निबंध के आधार पर और अपने अनुभव के आधार पर यदि तुम्हें लोकगीत सुनने के मौके मिले हैं तो तुम लोकगीतों की कौन सी विशेषताएँ बता सकते हो। यानी अगर आपने कभी लोकगीत सुने हैं तो आपसे पूछा गया है कि आपको उनकी विशेषताएँ बतानी है कि लोकगीत की क्या-क्या विशेषताएँ होती हैं। तो इसका उत्तर है लोकगीत हमारी सांस्कारिक एवं सांस्कृतिक पहचान है। इनकी अनेक विशेषताएं हैं, जैसे फर्स्ट है लोकगीतों में जनजीवन की झांकी मिलती है। यानी लोग जहाँ के रहने वाले होते हैं, जिस जगह वो रहते हैं, तो उस जगह की झलक जो है उनके लोकगीतों में नज़र आती है, दिखाई देती है। नेक्स्ट है लोकगीत में उत्साह होता है। उसके बाद है नेक्स्ट लोकगीतों में मानवीय संवेदनाएं उभरती हैं। तो लोकगीतों से मानवीय संवेदनाएं यानी कि जो उनकी जो फीलिंग्स होती हैं ना, तो वो उनको जाहिर करते हैं गीत के ज़रिए से। नेक्स्ट है लोकगीत एकांकी एवं सामूहिक दोनों ही होते हैं। यानी लोकगीत अकेले में भी गाया जा सकता है और समूह में, सामूहिक भी यानी कि ग्रुप में भी उसको गाया जा सकता है। तो दोनों तरीके से ही लोकगीत गाए जा सकते हैं। अब है नेक्स्ट लोकगीतों में नृत्य भी शामिल होता है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि लोकगीतों में नृत्य भी शामिल होता है, यानी कि नाचते भी हैं। जो स्त्री और पुरुष होते हैं वो नृत्य भी करते हैं, तो इसमें नृत्य भी शामिल होता है। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चार, पर सारे देश के अपने अपने विद्यापति हैं, इस वाक्य का क्या अर्थ है? पाठ पढ़कर मालूम करो और लिखो।
तो विद्यापति किसे कहते हैं? जो मास्टर ऑफ नॉलेज होते हैं ना, यानी जिनको बहुत ज़्यादा ज्ञान होता है, बहुत ज़्यादा नॉलेज होती है, उन्हें विद्यापति कहते हैं। तो इसका उत्तर है, पर सारे देश के विद्यापति हैं का मतलब है कि जिस तरह मिथिला क्षेत्र में मैथिल कोकिल विद्यापति के गीत लोकप्रिय हैं, मिथिला एक जगह का नाम है और यहाँ पर मैथिल कोकिल ये एक विद्यापति हैं जिनके गीत बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हैं, यानी लोगों को पसंद आते हैं। उसी प्रकार हर क्षेत्र में हर जगह पर कोई ना कोई प्रसिद्ध लोकगीत रचनाकार पैदा हुआ है जिसके गीतों की उस क्षेत्र विशेष में धूम रहती है। अब यहाँ तो लोकगीतों की बात हो रही हो रही है, लेकिन रियल में भी अगर आप देखेंगे तो देखिए सिंगर का कितना ज़्यादा, यानी जैसे कि जो भी आपके फेवरेट सिंगर हैं, जो गायक हैं, जो भी आपको पसंद हैं, तो तो जैसे कि सिंगर को लोग पसंद करते हैं, जो सिंगर को आप पसंद करते हैं आप उसी के गाने सुनना पसंद करते हैं, तो इसी तरीके से कुछ फेमस लोकगीत रचनाकार भी पैदा हुए हैं। तो जिन लोगों को लोकगीत पसंद आते हैं, जो लोकगीत के शौकीन हैं, तो वो तो उनका जो भी पसंदीदा लोकगीत रचनाकार होता है वो उसी के ही लोकगीत सुनते हैं। और और जैसे एक टाइम पर कोई भी सॉन्ग फेमस हो जाता है तो इसी तरीके से ऐसा होता है कि लोकगीत भी फेमस हो जाते हैं, तो फिर तो पूरे गांव में, कस्बों में उन्हीं की धूम रहती है। इसी के साथ हिंदी का पाठ 14 यहाँ कंप्लीट होता है। उम्मीद है आपको समझ आया होगा। Thank you very much. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।